जै मातादी मेरी प्यारी सी यूटूब फैमली को कैसी है मेरी प्यारी सी यूटूब फैमली आसा करती हूँ क्या आप बहुत अच्छे होंगे सबको नवरात्री की बहुत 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 कामना है मातारानी सबके घर में विराजमान हो चुकी है तो हम बनाएंगे मातारानी के करने के लिए अपने हाथों से प्यारी-प्यारी मातरानी को लिए भोग तयार करते हैं मासा दरिंग का पसंद दीद वो तो देखिए एक फुल क्रिम निटर दूर दे लिया हमने और इलोही की कड़ाई में हम इसको गरम करेंगे तो इसको हम पहले पानी से गीला कर लेते हैं अब हम इसमें दूर डाल लेते हैं कि आशिए धीर हमें दूर को इसमें डाल लिया है और अभ इसको फुल खçar पर प्लटना बोलते हैं तो देखिए इसको हमें इस तरीखे से चलाना है किनारों केनारों से देखिए अभी दूर गरम होता जाएगा तो ये किनारों पे चिपकता जाता है तो हुआ किनारों से हटाते हुए और उसको तली से टच करके चलाना है दूद को इसको पलटना हमने लिया है इसको तली से टच करते हुए चलाना है अराम राम से और किनारों से हम दूद को हटाते जाएंगे और इस तरीके से हम जो न कड़ाई के जो तली है इस से टश करते हुए इसको चलाते जाएंगे ताकि ये नीचे ने चिपके दूद तो देखिए दूद गरम हो चुका है उबाला चुका है दूद में इस तरीके से हमें दूद को पिलकुल काड़ा कर लेना है तो हम मा के लिए मा का पसंदिता भोग बना रहें फ्रेंस मा हमारे गर में विराजमान हो चुकी है मा के नवरात्रे शुरू हो में है और मा को मनाएंगे और हमारी मा तो पहली मनी मनी मनाई है मनी ही रहती है वुश्चा तो होती नहीं किसी से भी तो हम अपने हातों से अपनी मां को भोग बनाएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगता है अपनी मां को हम अपने हातों से भोग लगाते हैं तो अपने हातों से बना कर खिलाएंगे तो हमें बहुत शांती मिलते हैं बहुत अच्छा लगता है तो देखिए हम दूर को थोड़ काम है क्योंकि मैं हर friday को मां को एक लीटर दूद ये गरम करती हूं इस तरीके से मां के लिए यह फ्राइड़ को भोग बनाती हूं मैं क्योंकि Saturday को मिरे को भोग लगाना होता है मां को सट्रीड़ के मेरा नहींत हो चुका है और इस तरीखे से हमने घैसtvियूम को मीडियम कर दिया है अगर समगोर ब्लेया झाल जाएगा cònक्राइप को दूरय यह तो इस तरीखे से देखे दाने में पूक्णे मेंें बीच से पच्शिets ऐसे ने जाएम नहीं लगता है एक थाली के दूद को इस तरीके से फुगते हैं तो 20-25 मिन लगते हैं बशेट में 20-25 मिनेट में हमारा दूद खुवा बना रहे हैं हम तो खुवा बनकर हमारा तयार हो जाता है बिल्कुल तो देखें दूद मिल्कुल काड़ा होगी अब हमने गास फ इतना बूलना है इसको तो इसको बूल लेते हैं हम अपनी मा के लिए अपने हाथों से भोग बना रहे हैं और मा का बहुत पसंदिदा भोग है बिल्कुल सिंपल तरीका है बनाने का मेरी तरीके से आप जरूर बना करें और आपने मारी YouTube चैनल को अब तक सब्सक्राइब नही जाकती हैं वाल घ्सा सब्सक्राइब की अबूल है खूवह को तैयार हो चुका है देखिए सिंपक्यास फ्लीम पर प्हून रहे हैं हम इसको सब्सक्राइब घीषा सहां निकल जाता है तो देखिए खौवह को हमाराब भूल चुका है हम बूल निकाल लिया है देखिए इतनी महनत तो हम अपनी महलत तो हम करींसकते हैं थोड़ी से महत लगती है मैं भोग कीहिए अपने बुरुद राद रहे हैं तो आप ज्यादा भी बना सकते हैं क्योंकि यह खराब नहीं होता है तो आप इसको बना के रख लिए जाधा बना लें इसको हम फ्रंडा कर लेंगे को तो आप जाधा बना सकते हैं क्योंकि खराब नहीं होगा फ्रीज में रख लक्त तो पांचे दिन अलाम से ही चल जाएगा निकली खोव बना है एक थैली में तो उतनी हमने बूरा डाली है मीठा आप अपने हिसाफ से डाल सकते हैं तो देखे इसको हलके हाथों से हम मिक्स करेंगे क्योंकि थन्ड़ होने के बाद ये भी थोड़े सक्ट सक्ट हो जाता है खोव भी और ये बूरा में भी थोड़ी बना है बिल्कुल सींपल तरीके से बनाएंगे अपनी मा के लिए हम और मा का ये बहुत ही पसंदिता बोग हो को खाण और मेरी तरीके से आप जरूर बनाा कर देखें तो देखिए अब हम बनाना शुरू करते हैं तो देखिए हम छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं जो पेड़े का साइज होता है वो बनाएंगे हम तो पेड़ा बना रही हूं मैं देखिए तो पेड़े का जो साइज है वही साइज मैं बना रही हूं इसमें तो इस त जीदा भूग है और मा इस भूग को पाकर बहुत ज़्यादा परसन होती है और हमें भी बहुत अच्छा लगता है जब अपनी मा को हम अपने हाथों से खेलाते हैं तो देखिए सारे पेड़े हम इस दरीके से बना लेंगे और एक थाली में 11-12 पेड़े बन जाएंगे इस सा भाइश के बनाएंगे तो 12 पेड़े बनेंगे तो कि फ्राइड़े मुझे पक्का बता है और में हर बार बनाती में आपको बता रहीँ उलिए इस तरीके से बना लेंगे था तरीके से आप जरू बनाएं मा के लिए भोग तेयार करें आप ज्यादा बना सकते हैं और रोज आप मा को भोग लगा सकते हैं । मा इससे बहुत पर्षन होती है, मा का बहुत पसंदीदाब हो गई है, विलकुन हमने कुछ में डाला है, इसमें सिंपल तरीके से बनाना है, सिंपल तरीके से ही ज्यादा टेस्टी लगते हैं, अगर आप इसमें कुछ पर डालेंगे तो उतने ज़्यादा अच्छा टेस्ट सींपल तरीके से इतने जय्यास के बढ़नों को तकर आए तयार thinking गिस्ट हए और देखें चृट मुंए एस टो सनके हमेरे शिल में शकता हिरल Ubwe के चुल्क यह में यह तो पूजह तो गले के रहें नुब हुना के कहना है इस को सुबा धाया है तो यह कोaza करेंगे हैं भौकम म courts i be अध़्शट हो जाएंगे टो फ्र зах怎麼了 पी आपको थोड़ी फ़संद आए easy assets वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सब्सक्राइब परेने बिल्कूल लजाए रैसे आपको बहुत पसंद आएगी और मा को भोग लगाए मेरी तरीके से जरूर बनाए और मा को भोग लगाए मा का पसंदीदा भोग मा को परसंद करें और अपने हाथों से बनाएंगे तो तुमा वह ज्यादा खुश होगी, आपको भूत अच्छा लगे,